नमस्कार, मैं डॉक्टर अजय atharva academy के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूँ। आज से हम अलग-अलग subject geography, polity, social issues, international relations, इन सभी सब्जेक्ट को लेकर हम एक सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। इसी में हम बायोलॉजी, जूलॉजी, बॉटनी, ये सारी चीज़ें हम ऐड करेंगे। इन सभी सब्जेक्ट से रिलेटेड कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी है ना, बेसिक डेफिनेशन के लेके एक सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, जिससे आपको उस पर्टिकुलर शब्द पर आपकी पकड़ बन जाए और आपको आगे वाले एग्जाम, जो आने वाले एग्जाम है, उसमें आपको सहायता मिल सके। तो आइए हम उसी सीरीज में आज पहला लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट, जिसकी आजकल बहुत चर्चा चल रही है, samajik nyay, social justice. Social justice, अभी थोड़े दिन पहले आपने एक रिपोर्ट पढ़ी होगी कि भारत में संपत्ति का केंद्रीकरण कुछ एक दो परसेंट के पास में जो है, भारत की संपत्ति का पचास परसेंट से ज़्यादा हिस्सा उनके पास में चले गया है, ठीक है, जो कि samajik nyay के सिद्धांत के खिलाफ है। अब मैं यहाँ आपको समझाता हूँ samajik nyay की डेफिनेशन होती क्या है। samajik nyay एक ऐसा सिद्धांत है जो कि समाज में जितने भी रिसोर्सेस होते हैं, जिसमें धन संपदा हो गई, आपके पद प्रतिष्ठा से जुड़े हुए रिसोर्सेस हो गए, इसके अलावा अदर जो भी रिसोर्सेस आपको दिख रहे हैं जो कि आपके विकास के लिए आवश्यक है, उन रिसोर्सेस का कुछ लोगों के पास जमावाड़ा होने से रोकने का सिद्धांत क्या कहलाता है? samajik nyay. अब इसमें फायदा क्या है? जब समाज के रिसोर्सेस का जमावाड़ा, अगर हम बात करें धन संपदा, इनका कुछ परसेंट यानी कुछ खास वर्ग के लोगों के पास ही रहेगा, तो निर्बल और जो गरीब लोग हैं वो हमेशा विकास की धारा में हमेशा पिछड़े हुआ महसूस करेंगे। तो samajik nyay बोलता है कि ये सब जो रिसोर्सेस जो एक जगह केंद्रीकृत हो रहे हैं, उनका वितरण इस तरह से हो पूरे समाज में कि निर्बल और निर्धन जो लोग थे उनको भी अपने विकास के लिए अवसर प्राप्त हो सके। तो ये सिद्धांत कहलाता है samajik nyay का। इसको एक थोड़ा सा हम एक पिक्चराइजेशन से हम थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए, अगर ये एक तरह से समाज है जिसमें काफ़ी लोग जो है इसमें ग्रुप में जुड़े हुए हैं, ठीक है। अब अगर samajik nyay के विपरीत जाएं तो samajik nyay का विपरीत कहता है कि जो भी समाज में जितने भी मूल्यवान संसाधन है, जैसे कि धन संपदा हो गई, पद प्रतिष्ठा हो गई, शक्ति या अदर जो भी रिसोर्सेज की बात करते हैं, वो केवल इन्हीं के पास केंद्रीकृत हो जाए तो पीछे वाले लोगों को अपनी योग्यता के अनुसार, योग्यता में निखार के साथ साथ आगे बढ़ने के अवसर वैसे ही क्या हो जाएंगे, कम होते जाएंगे। तो samajik nyay का मतलब यह है कि सभी लोग विकास की मुख्य धारा में शामिल हो। अच्छा, इसी धारा से संबंधित एक और सिद्धांत हम आगे पढ़ेंगे, जिसमें मैं आगे के लेक्चर में डिस्कस करूंगा। एक जैसे दीनदयाल उपाध्याय जी का अंत्योदय सिद्धांत, इसके अलावा महात्मा गांधी का सर्वोदय सिद्धांत, वो भी बेस्ड किस पर है? samajik nyay के सिद्धांत पर। तो आशा करता हूं आपको ये इससे samajik nyay से संबंधित कंसेप्ट प्रॉपर तरीके से समझ में आ गया होगा। Thank you.